आप सब का स्वागत है मैं विवेक बंदरा इंटरनाशनल मोटिवेशनल स्पीकर कॉर्परेट ट्रेनर आज हम हिंदी की इस मोटिवेशनल कारिशाला में आपका स्वागत करते हैं जिसमें हम सफलता के तीन सूतरों के विशे में चर्चा करना चाहते हैं एक एक करके हम सफलता के इन तीन सूतरों पे चर्चा करेंगे और पहला सूत्र आज का है जिम्मेदारी की शक्ति है जितने भी लोग जीवन में आगे बड़े हैं सफल होने के लिए जिम्मेदारी की शक्ति को उन्होंने जरूर अपने जीवन में उतारा होगा इस सफलता की सूत्र को जिम्मेदारी ही एक ऐसी चीज़ है जो कभी दी नहीं जाती केवल ली जाती है जिम्मेदारी ही एक ऐसी चीज़ है जो कभी दी नहीं जाती केवल ली जाती है आप जिम्मेदारी किसी को डे नहीं सकते हैं अगर आप लेने को तयार नहीं है मैं वैश्णो देवी की चढ़ाई चढ़ रहा था एक दिन और सब बोल रहे थे जैमातादी मेरे बाहीं तरफ एक लड़की चल रही थी जिसकी पीट पे 12 साल का लड़का था जो अपाहिज था और दाइन तरफ एक साधू चल रहे थे जिनकी पीट पे बड़ी पोटली थी सब बोल रहे हैं तो प्रेम से बोलो जैमातादी और वो साधू चलते चलते बेटी को देखा लड़की को देखा वो भाफ रही थी उस लड़के को पाहिज को दर्सन कराने ले जा रही थी उपर तो साधू ने उससे का बेटी थक गई होगी बहुत बोज उठा रखा है बेटी तुम थक गई होगी बहुत बोज उठा रखा है लड़की में जवाब दिया मैं भूलता नहीं लड़की कहती है बाबा बोश तो आपने उठा रखा है पोटली का ये तो मेरा भाई है जिम्मेदारी एक ऐसी चीज़े जो कभी दी नहीं जाती केवल दी जाती है जिम्मेदारी लेने वारे लोग बहुत तीजी से प्रगती करते हैं और उनकी प्रगती हर जगे ये एक सद्धान्त है ये भगवद गीता में कृष्ण ने भी इसमें बहुत चर्चा किया जुनके साथ सरवत्र सरवदा सरववस्ताजू सरवत्र मतलब सभी जगह पे सरवदा मतलब हमेशा हर समय सरववस्ता की मतलब हर परिष्टिती के अंदर ये जिम्मेदारी लेने वारे लोग प्रगती करते ही करते हैं और तो मॉबिल सेक्टर में ये कंपनी जो है मारूती सुजू की यहां पे एक वर्कर काम किया करते थे ईश्वर्सिंग ये वर्कर के लेवल पे थे और इन्होंने बहुत जिम्मेदारी ली और देखा कि उनके अंदर प्रगती करने की बहुत शमताई थी ना इनके पास खेट थे ना पैसा थे ना धन था ना किसी और की इनके पास में कोई सपोर्ट था एक ऐसे स्थर से यह उठकर के निकले जो की अपने आप में बहुत सा राहनिये हैं तो एक ये करांतिक गारी जो परिवर्तन जिवन में आया ये किस से आया केवल एक सिध्धान्त है जो हर एक विक्ति को समझना चाहिए अपने जिवन में जिम्मेदारी की शक्ति है सफलता के कहीं सूतरों में आज हम आपके साथ दूसरा सूतर लेने जा रहे हैं और दूसरा सूतर है आभार पत्रे का आभार पत्रे का या तो आभारी होंगे या आभारी होंगे आभार पत्रे का ये वो पत्रे का है जो आपको रोल शाम को सोने से पहले 15 मिन ठिकना चाहिए कि आज मेरे जीवन में अच्छा क्या हुआ आज मेरे जीवन में क्या अच्छा घटित हुआ जानते हैं या तो विक्ति आभारी होगा या भारी होगा आभार विक्ति आभार प्रकट करने वाला विक्ति हमेशा बहुत हलका मैसूस करता है और वो कभी चिंता नहीं करता है वो चिंता मुक्त या चिंता युक्त नहीं होता वो चिंता मुक्त होता है वो चिंता नहीं करता, वो चिंतन करता है, चिंता इसी डाकनी काट कलेजा खाए, वैद बिचारा क्या करे, कब तक दवा लगाए इसलिए यह हमेशा कहा गया है, कि आभार व्यत करने में कभी देर नहीं लगानी चाहिए अभार पत्रे का, जहां दीजेगा, कुछ लोग कहते हैं, जो भी मेरे पास सब बकवास है, और कुछ लोग कहते हैं, जो भी मेरे पास है, मेरे लिए खास है आप क्या चाहते हैं, आपके आसपास क्या आए, सब बकवास है या खास है, यह आपको ढूनना होगा और जो लोग सब बक्वास देखते हैं उनका वेवार भी बक्वास हो जाता है उनका विचार भी बक्वास हो जाता है और जो लोग सब खास देखते हैं उनका विचार भी खास हो जाता है उनका वेवार भी खास हो जाता है ऐसे लोग प्रकती तेज करते हैं मन में शान्त होते रोज कम से कम पांच लोगों धन्यवाद करिये धन्या मैसूस करेंगे तो आपका ग्रूथ अपने आप होगा अंग्रेजी में कहते हैं या तो आप ग्रेट फूल होगे या आप ग्रेट फूल होगे great full नहीं बनना है, great full बनना है हमारे को आभार वेक्ट करना है, रोज शाम को 15 मिनिट छोने से पहले है सफलता के कई सूतर हैं, पर आज हम सफलता के तीसरे सूतर की आपे चर्चा करने जा रहे हैं और तीसरा सफलता का सूतर है, जिंदेगी चुनावों का परिणाम है पर आप क्या करते हैं, आप परिस्थिती को दोश देते हैं, आप मनस्थिती में सुधार नहीं लाते हैं चुनाव करना, चुनाव करना ये आपी का चुनाव है सुनाब करने के लिए किसी और पर निर्बर रहने के वशकता नहीं अगर आप अपने जियोंने परिवर्तन लाने को तयार नहीं तो कोई नहीं ला सकता है एक खुब सुर्ट बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ कहते हैं कि मैं लगा रहा ताउम्र परस्थितियां बास बदलना चाहते हैं कोई शॉप फ्लोर बदलना चाहता है कोई अपनी वाइफ बदलना चाहता है कोई अपनी लाइफ बदलना चाहता है जिंदगी चुनावों का परिणाम है अच्छे विचार का चुनाव करी अपनी मनस्थिती बदलिये परिस्तिती खुद बखुद बदल जाएगी अपनी मान सिखता को बदलिये बास्तविक्ता खुद बखुद बदल जाएगी इसलिए जिन्दगी चुनाओ का परिणाम है सफलता का ये बहुत महत्वपून टूतर है कई कढ़नाई आएंगी आपके जीवन में कई कढ़नाई आएंगी आप गिरना चाहेंगे या खड़े हो जाएंगे गिवप करेंगे या गेट अप करेंगे या आपको चुनना है किसी और को नहीं चुनना है जिन्दगी चुनाओ का परिणाम है आप सीखना चाहते हैं या दोश लगाना चाहते हैं ये चुनाव आपका है कटिम परिस्थिती के अंदर कुछ लोग दोश लगाते हैं और कुछ सीखना शुरू कर देते हैं आप सीखना चाहेंगे या दोश लगाना चाहेंगे ये चुनाव भी आपका है कटिन परिस्थिती को आप कैसे देखते हैं कटिन परिस्थिती आपके लिए एक मजबूरी है या जरूरी है जिस परिस्थिती के लिए मजबूरी है कंदे जुख जाएंगे शरीर जुख जाएगा परिशान होगा कमदोर होगा दुखी लगेगा लेकिन जो कहेगा नई नई यह चुनौती है जरूरी है यह जरूरी है कटनाई नहीं है यह चुनौती है अच्छे शब्दों का चुनाव किया चुनाव अच्छे विचारों का किया चुनाव अच्छे शब्दों का किया जो लोग कहते हैं परिशानी है वो परिशान हो जाते और जो लोग कहते हैं चुनोती है वो खड़े होके सामना करते हैं अच्छे शब्दों का चुनाव करिए लिंदेगी चुनाव का परिणाम है ये बहुत बड़ा सफलता का सूतर है लिंदेगी चुनाव का परिणाम है एक और एक और चुनाव आपको देखना है कि आपको करना है लिंदगी आपके लिए बंधन है या बंदिश है जिस कंपनी में आप नौकरी करते हैं यह आपके लिए बंधन है या बंदिश है जिस विक्ति के लिए यह नौकरी बंदिश हो जाएगी ही वो विक्ति हमेशा दो तो बंधन की तरह निभाता है बंदिश की तरह नहीं और वो खुद भी सबसे पहला लाप तो उसको स्वैम को होगा क्योंकि उसको मानसिकता उसकी प्रसंदता हमेशा उसकी हमेशा सबसे उपर रहेगी तो जिंदगी चुनावों का परिणाम है हमेने जैसे बताया है जिंदगी चुनावों का परिणाम है अगला चुनाव आपको करना है कि ये कठनाईयों को आप क्या कहना चाहेंगे ये पहली है ये समस्या है अगर आपने का पहली है तो सॉल्व कर लेंगे और अगर आपने का समस्या है तो प्रश्म चुन्ने बन जाएगा जिंदेगी चुनावों का परिणाम है जिंदेगी चुनावों का परिणाम है आपको जिंदेगी क्या लगती है एक मौका लगती है या मुसीबत लगती है आपको चुनना है जिन्दिगी चुनाओों का परिणाम है ये विचार आपको चुनने है हाँ जिन्दिगी चुनाओों का परिणाम है आप अपने संसकारों को चुनिए आपके संसकार से बनता है आपका विचार आपके विचार से बनता है आपका विवार और उससे बनता है आचार और फिर होगा प्रचार और तभी आएगा व्यापार अगर बढ़िया व्यापार चाहते हैं तो बढ़िया संसकार और विचार ठीक करना होगा जिन्देगी चुनावों का परिणाम है चुनना आपको है आपके लिए कोई और नहीं चुनेगा लोग कहते हैं मुझे मौकाा नहीं मिला मुझे अफसर नहीं मिला ये मौका और अफसर आपको कोई नहीं देगा ये आपको अपने आप उठ़ाना है जिन्देगी चुनावों का परिणाम है तो आज हमने सफलता के तीन सूत्रों के चर्चा करी, सीखने की इच्छा आपके अंदर होने चाहिए पड़े लिखे होने से अच्छा है पड़ते लिखते रहना, देखिए स्लाइड पर ध्यान से पढ़े लिखे होने से अच्छा है पढ़ते लिखते रहना अनपढ़ वो नहीं है जो पढ़ नहीं पाते हैं बलकि अनपढ़ वो है जो सीखना नहीं चाहते हैं अनपढ़ वो नहीं है जो पढ़ नहीं पाते हैं अनपढ़ वो है जो सीखना नहीं चाहते हैं पढ़े रहने स अगर ऐसे ही पड़े रहोगे तो आगे चल के और पड़ेगी इसलिए पड़े लिखे होने से अच्छा है पड़ते लिखते रहना क्या चाहेंगे आप सीखना चाहेंगे या दोष लगाना चाहेंगे